Pather Panchali, भाग छः। पिछले भाग में आपने सुना, सरजया दोनों बच्चों को कभी महाभारत से, कभी अन्नदा मंगल तो कभी कुछ और कहानियाँ सुनाती रही। अपू को कर्ण बहुत पसंद था। हर बार कर्ण की कहानी सुनकर उसके मन में टीस उठती। उसे लगता मनुष्य की वेदना के सहचर हैं कर्ण। कभी किसी खपच्ची या डाल का अस्त्र बनाकर कल्पना में युद्ध लड़ता, तब तक जब तक उसका मन नहीं भर जाता। कभी दुर्गा पकड़ लेती तो शर्मा जाता। दुर्गा अक्सर जंगल में चक्कर लगाकर बेर, जामुन, शरीफा, आमड़ा जैसी मज़ेदार चीज़ें दोनों के लिए लाती थी। हालाँकि दोनों चीनीवास हलवाई की मिठाई के लिए ललचाते थे, पर मुँह पर मना कर देते थे। एक दिन भुवन मुखर्जी के घर की संझली मालकिन ने घर आकर दुर्गा के ऊपर एक गुड़िया की माला और बाग से आम चुराने का इल्ज़ाम लगाकर जैसे तूफ़ान खड़ा कर दिया। सरजया ने दुर्गा को पीटा तो वह घर से चली गई। अपू उसकी खोज में भटका, लेकिन दुर्गा नहीं मिली। उसका बस चलता तो दीदी को जरा भी तकलीफ़ नहीं होने देता। रात को हरिहर जब दुर्गा को खोज लाया तो भाई बहन ने अपने दुख बांटे, प्यार जताया और अगले दिन की योजना बनाकर सो गए। अब आगे। Katha, Kahaani, Kavya में आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीषा। इस दिन की घटना इस प्रकार रही। अपू पिता के आदेश पर ताड़ के पत्ते पर सात बार क ख का सुलेख बनाकर कुछ सोचते सोचते दीदी को खोजने के लिए गया। दुर्गा माँ के डर से सवेरे नहा धोकर भीतर के आँगन के पपीते के पेड़ के नीचे पुण्य पोखर का व्रत कर रही थी। आँगन में छोटा सा चौकौर गड्ढा बनाकर उसके चारों तरफ़ चना मटर बोया गया था। मिट्टी गीली होने के कारण उनमें से अखुए निकल आए थे। उसके चारों तरफ़ केले के पेड़ की फुनगियाँ गाड़कर वह चावल की पीठी से तरह तरह के नक्शे बना रही थी, जैसे कमल पत्र, चिड़िया, धान की बाली, बालार्क इत्यादि। दुर्गा बोली, ठहर, अभी यह मंत्र बोलकर हम दोनों एक जगह चलेंगे। कहाँ चलोगी दीदी? चल, मैं ले चलूँगी, कहकर वह विधि पूर्वक सारे अनुष्ठान समाप्त करके एक सांस में बोलने लगी। पुण्य पुकुर पुष्प माला के पूजे रे दुपुर बेला। आमी सती लीलावती भायर बोन भाग्यवती। पुण्य पोखर में पुष्पमाला कौन दोपहरी के समय पूजा कर रही है? मैं सती लीलावती, भाई की बहन भाग्यवती पूजा कर रही हूँ।
अपू खड़े होकर सुन रहा था। उसने व्यंग की हँसी हँसते हुए कहा, ओहो! दुर्गा आवृत्ति बंद करके कुछ लजा मिश्रित हँसी के साथ बोली, तू वैसे क्यों बक रहा है? चल यहाँ से, तुझे क्या लेना देना है? अपू हंसकर चला गया। चलते चलते उसने तुकबंदी को बदल कर कहा, आमी सती लीलावती, भाई बौन भाग्यवती। यानी उसने भाई की बहन भाग्यवती कहने के बजाय भाई और बहन भाग्यवती कहा और अपने इस क्षेपक पर बहुत खुश होकर हंसता चला गया। दुर्गा बोली, तुम बड़े ये बने हो ना, माँ से कहकर तुम्हारा बिराना बंद कर दूँगी, तब आटे दाल का भाव मालूम होगा। व्रत का अनुष्ठान समाप्त कर दुर्गा बोली, चल गढ़ पोखर में बहुत सिंघाड़े लगे हैं। फोंदा की माँ ने कहा था, चल ले आए। गाँव के धुर उत्तर में बाँस के जंगल तथा झाड़ झंखाड़ों और पुराने आम तथा कटहल के बागों के बीच से रास्ता था। बस्ती से बहुत दूर घना जंगल जहाँ समाप्त हुआ था, वहाँ मैदान के किनारे यह अधपुरा पोखर था। किसी जमाने में गाँव के आदि निवासी मजुमदारों की हवेली के चारों तरफ़ गढ़ी की खाई थी। उसके बाकी हिस्से तो पुर गए थे, पर इस स्थान में बारह महीने पानी भरा रहता था, इसीलिए इसका नाम गढ़ पोखर है। मजुमदार की हवेली का कोई चिन्ह बाकी नहीं है। वहाँ पहुंचकर उन लोगों ने देखा कि पोखर में सिंघाड़े तो बहुत हैं, पर किनारे पर कुछ भी नहीं है, सब किनारे से दूर हैं। दुर्गा बोली, अपू एक खपच्ची तो खोज ला, उसी से इनको खींचूँगी। बाद को वह पोखर के किनारे की झाड़ी के सेवड़ा पेड़ से सेवड़ा फल तोड़कर खाने लगी। अपू जंगल में खपच्ची खोजते खोजते बहन से बोला, दीदी ये फल मत खाओ, इसे तो चिरैया खाती है। दुर्गा पके फल दबाकर उसमें से बीज निकालती हुई बोली, आ खाकर देख, गुड़ की तरह मीठे हैं। कौन कहता है ये नहीं खाए जाते, मैंने तो बहुत खाए हैं। अपू ने खपच्ची ढूँढने का काम छोड़कर दीदी के पास आकर कहा, कहते हैं इसे खाने पर पागल हो जाते हैं, ला मुझे एक तो दे दीदी। फिर वह खाकर जरा मुँह बनाकर बोला, दीदी ये तो थोड़ा थोड़ा कड़वा है। तो थोड़ा भी कड़वा ना रहे, होने दे, कैसा मीठा है ये तो बता। बात समाप्त कर दुर्गा ने खुशी के साथ कुछ पके फल मुँह में डाल लिए। जब से ये लोग पैदा हुए थे तब से इन्हें खाने के लिए कोई भी अच्छी चीज़ मयस्सर नहीं हुई थी।
फिर भी ये संसार में नए नए आए थे। इनकी जीभ कोरी थी। वह पृथ्वी के विभिन्न रसों का विशेषकर मिठास का आस्वाद लेने के लिए लालायित थी। संदेश तथा अन्य मिठाइयाँ खरीद कर परितृप्ति प्राप्त करने की सुविधा इन्हें नहीं मिलती थी। इसीलिए संसार की अनंत संपत्ति के बीच करुणामयी वन देवियों ने तुच्छ जंगली पेड़ों से मिठास ढूँढने में लगी हुई इन सब लुब्ध तथा दरिद्र घरों के बालक बालिकाओं के लिए फूलों और फलों में मीठा शहद भर रखा था। थोड़ी देर बाद दुर्गा पोखर के पानी में उतरकर बोली, देखो कितने जाल वाले फूल हैं। अच्छा ठहरो, मैं तोड़ती हूँ। और भी गहरे पानी में उतरकर दुर्गा ने फूलों की दो लताएँ पकड़कर खींची और फिर उन्हें किनारे पर फेंकती हुई बोली, ले अपू, पकड़। अपू बोला, पर सिंघाड़े तो बहुत गहरे पानी में हैं, दीदी वहाँ कैसे जाओगी? इस पर दुर्गा ने एक खपच्ची से दूर पानी के सिंघाड़ों की लताओं को खींचने की कोशिश की, पर वह असफल रही। बोली, यह पोखर बुरी तरह गहरा है, इसलिए अब मैं डूबने लायक गहराई में पहुँच रही हूँ। अब मैं सिंघाड़ों तक कैसे पहुंचूं? अच्छा तो एक काम कर, पीछे से मेरी साड़ी की खूंट पकड़ रख, मैं खपच्ची से सिंघाड़ों के थोके को खींच लाऊं। जंगल में पीले रंग की कोई चिड़िया मैना कांटा पेड़ की डाली पर बैठकर पत्तों को नचाकर बहुत सुंदर सीटी दे रही थी। अप्पू ने उसे ध्यान से देखकर पूछा, यह कौन चिड़ैया है दीदी? चिड़िया विड़िया अब रहने दे, कस कर खूंट पकड़े रहे, नहीं तो मैं ढलक जाऊँगी। ज़ोर से पकड़े रहना। अप्पू पीछे से कपड़ा पकड़े रहा। जहाँ तक पैदल चला जाता है, वहाँ तक दुर्गा ने जाकर खपच्ची आगे बढ़ा दी। कपड़ा भीग गया, फिर भी सिंघाड़े पहुँच में नहीं आए। थोड़ी दूर और आगे उतरकर उसने उंगली की नोक से खपच्ची को पकड़कर सिंघाड़ों को खींचने की चेष्टा की। अप्पू से जहाँ तक बन पड़ा, वहाँ तक ज़ोर से पकड़ा रहा, पर आगे उसके बस की बात नहीं थी। यह देखकर वह पीछे से ठहाका मारकर हंस पड़ा। हँसी के साथ साथ खूंट में ढील पड़ने की वजह से दुर्गा पानी की तरफ़ झुक गई, पर फ़ौरन ही संभल कर हँसते हुए बोली, चल, तू किसी काम का नहीं है, फिर से पकड़। बहुत प्रयास करने पर सिंघाड़ों का एक थोका पास आ गया। दुर्गा ने कौतूहल के साथ देखा कि उसमें कुछ सिंघाड़े काम लायक हैं। बात को उन्हें किनारे की तरफ़ फेंकती हुई बोली, अभी बहुत छोटे हैं, दूध तक नहीं आया है। अच्छा एक दफे और पकड़। अप्पू ने फिर पीछे से पकड़ लिया। थोड़ी देर रहने के बाद दीदी के झुकने के साथ साथ वह पानी की तरफ़ दो एक कदम खिंचाया। बाद को कपड़ा भीगने के डर से उसने खूंट छोड़ दी और खिलखिलाकर हंस पड़ा। दुर्गा ने हंसकर कहा, बस। इस प्रकार भाई और बहन की हँसी की लहरों से कुछ देर तक पोखर के किनारे की सुनसान बाँस की झाड़ी लहराती रही। दुर्गा बोली, तू बिल्कुल निकम्मा है, तुझमें कुछ ताकत नहीं। तू तो बिल्कुल मिट्टी का माधो है।
थोड़ी देर बाद दुर्गा पानी में उतरकर और एक बार चेष्टा कर रही थी और अपू किनारे खड़ा था और उसने पास के एक सेवड़ा पेड़ की ओर उंगली दिखाकर चिल्लाते हुए कहा, दीदी, देख देख, वहाँ क्या है? कहकर वह वहीं जाकर मिट्टी खोद कर कुछ उठाने लगा। दुर्गा ने पानी में से पूछा, क्या है रे? बाद को वह भी पानी से निकलकर भाई के पास आ गई। इतने में अपू मिट्टी खोद कर कुछ निकालते हुए उसे अपनी धोती से पोंछ कर साफ़ करने लगा। उसने उसे हाथ में रखकर खुशी के साथ दीदी को दिखाकर कहा, देख दीदी, कितनी चमकदार चीज़ है। भला यह क्या है? दुर्गा ने हाथ में लेकर देखा कि यह गोल सी एक तरफ़ नुकीली, अजीब तरह से कटी सी उजली कोई चीज़ थी। वह उसे थोड़ी देर तक आग्रह के साथ उल्टा पलटा कर देखने लगी। एकाएक कुछ सोचकर उसके रूखे बालों से घिरा हुआ मुँह चमक उठा। उसने डरते हुए चारों तरफ़ ताक कर देखा कि कहीं कोई देख तो नहीं रहा है। फिर चुपके से बोली, अपू, ये शायद हीरा है। बोल मत, एकदम चुप रहे। कहकर उसने फिर एक बार डरते डरते चारों तरफ़ निगाह दौड़ाई। अपू दीदी की तरफ़ देखकर अवाक होकर ताकता रहा। हीरा उसके लिए भी अज्ञात वस्तु नहीं है। माँ से, दीदी से वह बराबर सुन चुका है कि कथाओं के राजकुमार और राजकुमारियों के गहने हीरे मोती के होते हैं, पर हीरा देखने में कैसा होता है इस संबंध में उसके मन में गलत धारणा थी। उसे ऐसा मालूम था कि हीरा कुछ मछलियों के अंडों की तरह है पीला पीला पर नरम नहीं, सख्त है। सरजया घर में नहीं थी। उसने मोहल्ले से आकर देखा कि लड़का और लड़की दोनों मकान के भीतर की ओर दरवाजे के पास खड़े हैं। पास जाने पर दुर्गा ने चुपके से कहा, माँ, हम लोगों ने एक चीज़ पड़ी पाई है। गढ़पोखर में हम लोग सिंघाड़े तोड़ने गए थे। वहाँ यह जंगल में गड़ा हुआ था। अपू बोला, माँ, मैंने देख के दीदी को बताया। दुर्गा ने कपड़े की खूंट से उस चीज़ को माँ के हाथ में देते हुए कहा, माँ, देखो तो यह क्या है। सरजया उसे लौट पौट कर देखने लगी। दुर्गा ने फुसफुसा कर कहा, माँ, क्या ये हीरा नहीं है? सरजया भी हीरे के संबंध में अधिक ज्ञान नहीं रखती थी। उसने संदेह भरे स्वर से कहा, तूने कैसे जाना कि यह हीरा है? दुर्गा बोली, मजुमदार लोग बहुत बड़े आदमी थे। उनके घर के खंडहर में किसी ने मोहरे पाई थी, फूफी सुनाया करती थी। यह एकदम पोखर के किनारे जंगल में गड़ा हुआ था। धूप पड़ने से चमक रहा था। माँ, ये ज़रूर ही हीरा है। सरजया बोली, पहले वे आ जाएँ तो उन्हें दिखाऊँ।
दुर्गा बाहर के आँगन में आकर खुशी खुशी भाई से बोली, जो यह हीरा निकला तो देखना हम लोग बड़े आदमी हो जाएँगे। अपू बिना समझे बूझे बेवकूफ़ की तरह ही ही करके हंसने लगा। लड़का लड़की के चले जाने पर सरजया ने उस चीज़ को निकालकर बड़े ध्यान से देखा। गोल सी, अजीब तरह से कटी हुई और एक तरफ़ नुकीली जैसे सिंदूर की डिबिया के ढक्कन का ऊपरी हिस्सा हो। अच्छी चमकती हुई चीज़ थी। सरजया को ऐसा प्रतीत हुआ जैसे उसमें बहुत तरह के रंग देख पा रही है। इतना तो निश्चित है कि यह कांच नहीं है। कभी उसने ऐसा कांच देखा है, यह उसे याद नहीं पड़ा। एकाएक उसके सारे बदन में जैसे कोई बिजली छू गई हो। उसके मन के किनारे पर विभिन्न संदेहों की बाधाओं को ठेलकर एक बहुत बड़ी दुराशा जैसे डरते डरते अंगड़ाई लेने लगी। सचमुच ही यदि यह हीरा निकला तो? हीरे के संबंध में उसकी धारणा पारस पत्थर या सांप के सिर की मणि के ढंग की थी। कहानियों में ज़रूर इनका अस्तित्व होता है, पर वास्तविक जगत में ये कम ही पाए जाते हैं। और यदि कभी पाए जाएँ तो शायद एक टुकड़ा हीरे के बदले संसार का सारा ऐश्वर्य मिल सकता है। थोड़ी देर बाद एक पोटली हाथ में लेकर हरिहर घर लौटा। सरजया बोली, अजी, सुनो, इधर तो आओ, देखो तो यह क्या है? हरिहर ने हाथ में लेकर कहा, कहाँ मिली? दुर्गा गढ़ पोखर में सिंघाड़े ढूँढने गई थी, वहीं उसे मिली है। क्या चीज़ है, देखूँ तो भला। हरिहर ने उसे थोड़ा उलट पुलट कर देखते हुए कहा, कांच है, नहीं तो पत्थर वत्थर कुछ होगा। इतनी छोटी सी चीज़ है, कुछ समझ में नहीं आता। सरजया के मन में जरा क्षीण आशा की रेखा दिखाई पड़ी। कांच होता तो क्या उसका पति पहचान न पाता? बात को उसने चुपके से, मानो इसीलिए कि कहीं पति विरोधी युक्ति न देने लगे, डरती डरती बोली, कहीं हीरा तो नहीं है? दुर्गा कह रही थी कि मजुमदार की गढ़ी में जाने कितने लोगों ने कितनी चीज़ें पाई हैं। जो हीरा हुआ तो? इस तरह हीरा कहीं रास्ते में पड़ा मिलता तो फिर चिंता क्या थी? तुम भी क्या हो? हरिहर के मन में यह धारणा हुई कि यह कांच है, पर अगले ही क्षण उसके मन ने कहा, हो भी सकता है, कौन जाने? मजुमदार लोग बड़े आदमी थे, संभव है कि कभी उनके गहनों या किसी चीज़ में यह जड़ा हुआ हो, किसी तरह मिट्टी में गड़ गया हो। कहावत ही है कि यदि भाग्य में नहीं तो गुप्त धन हाथ में आ जाने पर भी पहचान में नहीं आता। क्या गरीब ब्राह्मण की कहानी उस पर भी घटेगी?
उसने कहा अच्छा ठहरो, मैं इसे गांगुली बाड़ी में दिखा कर आता हूँ। रसोई करते करते सरजया मन ही मन मनाती रही, दुहाई ठाकुर जी, कितने लोग कितनी चीज़ें पड़ी हुई पाए जाते हैं। घर पर इतनी विपत्ति पड़ी है, जरा बच्चों की सुधि लो, तुम्हारी दुहाई है ठाकुर जी। उसकी छाती धक धक हो रही थी। थोड़ी देर बाद दुर्गा आकर आग्रह के साथ बोली, माँ, पिताजी अब तक घर नहीं लौटे? साथ ही साथ हरिहर मकान में प्रवेश करते हुए बोला हाँ हमने उसी वक्त कहा था, गांगुली जी के दामाद सत्य बाबू कलकत्ता से आए हैं। उन्होंने देखकर कहा, ये एक तरह का बिल्लौरी कांच है जो झाड़ फानूस में काम आते हैं। जो राह चलते हीरे जवाहरात मिल जाते तो फिर तुम भी जैसी हो। वैसाख के दिन थे। लगभग दोपहर का समय। सरजया मसाला बांटते बांटते दाहिने हाथ के पास रखी हुई फूलों की एक डोलची में बहुत दिनों से इस डोलची का फूलों से कोई नाता नहीं रखा गया था। अब मसाले रखने के काम आती थी। मसाला खोजते हुए बोली, फिर जीरा और मिर्च की पोटली कहीं गायब कर दी? अप्पू, तूने नाक में दम कर रखा है, क्या पकाने नहीं देगा? मेरा क्या, थोड़ी देर बाद तू ही कहेगा कि माँ भूख लगी है। पर अप्पू का कहीं पता नहीं था। दो तो बेटा मेरे लाल, क्यों परेशान करते हो? देख नहीं रहे हो कि दिन ढल रहा है। अपू ने रसोई घर के भीतर से दरवाजे के पास से चोरी से देखा। माँ की आँख उधर पड़ते ही उसने अपने शरारत की हँसी भरे मुखड़े को घोंघा जैसे खोल के अंदर छिप जाता है, उसी तरह दरवाजे की आड़ में छिपा लिया। सरजया बोली, देखो तो अजीब बात है, दोपहर के समय क्यों तंग कर रहे हो बेटा, दे दो। अपू ने फिर हँसते हुए छिपकर मुँह बढ़ाया, लो मैंने देख लिया, अब छिपने से क्या फ़ायदा, दे जाओ दे जाओ बच्चे। सरजया अपने लड़के को अच्छी तरह पहचानती थी। जब अपू डेढ़ साल का नन्ना मुन्ना था, उन्हीं दिनों वह इस समय के मुकाबले में भी गोरा चिट्टा था। सरजया को याद है कि वह उसकी बड़ी बड़ी आँखों में अच्छी तरह काजल लगाकर माथे के बीचों बीच एक टीका लगा देती थी और उसके सिर पर नीले रंग की सस्ती घुंडीदार ऊनी टोपी पहना देती थी। फिर उसे गोद में रखकर संध्या के पहले आँगन में खड़ी होकर सुलाने के लिए खींच खींच कर स्वर से लोरी गाती, आए रे पाखी ई ई लेज झोला, आमार खोकन के निये ए ए गाछे तोला। आ पूंछ लटकी हुई चिरैया मेरे मुन्ने को लेकर इस पेड़ पर चढ़। मुन्ना कचौड़ी से फूले फूले गाल से माँ के मुँह की तरफ़ एक टक देखता रहता था। फिर एकाएक न मालूम क्या सोचकर दंतहीन मसूड़ों को निकालकर खुशी के मारे छड़ा पहने हुए नन्हे पैरों से माँ से चिपट कर उसकी पीठ के पीछे मुँह छिपा लेता था। सरजया खिलकर कहती थी, देखो मुन्ना कहाँ छिप गया?
कहीं दिखाई तो पड़ता नहीं। ओ मुन्ना! बाद को वह ज्यों ही कंधे की तरफ़ मुँह फेरती थी, त्यों ही मुन्ना फिर हंसकर सामने की तरफ़ आता था और अबोध की तरह हंसकर माँ के कंधे में मुँह छिपा लेता था। सरजया जितना ही कहती थी, मेरा मुन्ना कहाँ गया? कहाँ है? देखूँ तो। उतना ही मुन्ने का खेल चलता था। बार बार मुँह इधर उधर करने के कारण सरजया के कंधे पिराने लगते थे, पर शिशु का खेल समाप्त नहीं होता था। वह तो अभी अभी बिल्कुल नए नए टटका इस संसार में आया था। संसार के अंतहीन आनंद भंडार के एक कण को खोज पाकर उसका सरल मन उसी को पकड़कर लोभी की तरह बार बार उसी का स्वाद लेता था। उसकी साग नहीं मिटती थी। ऐसी हालत में उसे रोके ऐसी सामर्थ्य माँ में कहाँ थी? इस प्रकार थोड़ी देर करते करते उसके नन्हे से शरीर की शक्ति का भंडार उड़ा जाता था। वह जैसे अकस्मात अन्य मनस्क होकर जम्हाइयाँ लेने लगता था। सरजया उसकी जम्हाई लेते समय चुटकी बजा कर कहती थी, जियो जियो, यह देखो, होड़ लगाकर अब मेरे मुन्ने को नींद आ रही है। बाद को वह मुग्ध नेत्रों से बच्चे के टीका काजल लगे हुए नन्हे से मुखड़े की ओर देखकर कहती थी, तुम्हें कितने रंग आते हैं मेरे बेटे, फिर भी दुश्मनों का मुँह काला करके अभी मेरा मुन्ना ले देकर कुछ डेढ़ साल का ही है। कहकर वह अकस्मात मुन्ने के लाल लाल गालों को आकुल चुंबनों से भर देती थी, पर माँ के इस प्यार भरे दुलार के प्रति संपूर्ण उदासीनता दिखाकर बच्चे की उनींदी आँखें झपक जाती थीं। सर्वजया मुन्ने के माथे को धीरे से अपने कंधे पर रखकर कहती थी, देखो, अभी संध्या समय ही सो गया। सोच ही रही थी कि संध्या पार हो जाए तो दूध पिलाकर सुलाऊँगी, पर देख लो। सरजया जानती थी कि लड़का भले ही अब आठ साल का हो गया हो, पर अब भी उसमें बचपन की तरह माँ के साथ लुका छिपी खेलने की साध बनी हुई है। वह ऐसी जगहों में छिप जाता है कि अखियारा क्या अंधा भी उसे ढूंढकर निकाल सकता है। पर सरजया तो देखकर भी नहीं देखती। वह एक ही जगह बैठकर इधर उधर ताकती है और कहती है, लो देखो, कहाँ चल दिया। अपू सोचता है कि माँ को कैसा चकमा दिया। माँ के साथ इस खेल में मजे भी हैं। सरजया जानती है कि जो उसने यह दिखाया कि वह भी खेल में हिस्सा ले रही है तो दिन भर यह तूफान चल सकता है। इसीलिए उसने झिड़कते हुए कहा, तो फिर पड़ा रहा खाना पकाना। अपू, तुम इस तरह शरारत कर रहे हो, खाने को मांगोगे तो फिर मजा मालूम होगा। अपू ने हँसते हँसते गुप्त स्थान से निकलकर माँ के सामने मसाले की पोटली रख दी। माँ बोली, जा थोड़ी देर बाहर खेल, चलकर देख तो तेरी दीदी कहाँ है। तेंदुए के नीचे खड़ा होकर जरा चिल्लाकर पुकार तो सही, आज उसके नहाने का दिन है। उस कमबख्त लड़की का कहीं पता भी तो मिले। जा तो राजा, उसे ढूंढ तो ला।
पर उसमें माँ की आज्ञा मानने की कोई प्रवृत्ति दिखाई नहीं पड़ी। वह मसाला पीसती हुई माँ के पीछे जाकर कुछ करने लगा। सरजया ने पीछे लौटकर देखा कि छप्पर की बाती पर रखे हुए बड़ी देने के पुराने टाट को उतारकर उसे ओढ़ते हुए अपू घुटनों के बल चल रहा है। देखो देखो, लड़के की बदमाशी ना देखो। अरे ओ कमबख्त, उसमें तो दुनिया भर की धूल है। फेंक फेंक उसे। पता नहीं उसमें कोई कीड़ा मकोड़ा भी छिपा बैठा है या नहीं। न जाने कितने दिनों से वहीं पड़ा है। अपू ने पहले से गंभीर लहजे में कहा, ओह, आ, आ, उह। कहने पर बात थोड़े ही मानता है। मेरे मुन्ना, मेरे लाल, उसे फेंक दे। मेरे हाथ में मसाला लगा हुआ है, शरारत मत करो। अब टाट ओढ़ी हुई मूर्ति घुटनों के बल दो कदम आगे बढ़ाई। सरजया बोली, क्या तुम मुझे छुएगा? राजा बेटा, मुझे मत छुओ। ओह, मैं डर के मारे डर रही हूँ, मैं मर रही हूँ, मुझे बहुत ही डर लग रहा है। अपू ही ही करके हंसकर टाट को खोलकर एक तरफ़ रखते हुए उठ खड़ा हुआ। उसके बाल, मुँह, भौहें, कनपटी सब धूल से भर गई थी। अजीब सा चेहरा बनाकर वह सामने के छोटे छोटे दांतों के खेल में किटकिट कर रहा था। अब कहाँ जाऊँ, क्या करूँ? अरे पागल, तू तो धूल में सनकर एकदम भूत बन गया है, और सो भी उस पुराने टाट की धूल। बिल्कुल पागल है। धूल लिपटे हुए बिल्कुल अबोध पुत्र के प्रति सरजया का हृदय करुणा और ममता से पसीज गया, पर अपू ने बासी धोती पहन रखी थी। नहा धोकर उसे छुआ नहीं जा सकता, इसलिए वह बोली, ले यह अंगोछा ले, पहले उसे धूल झाड़ ले, जाने कैसा लड़का है। थोड़ी देर बाद लड़के को रसोई घर के पहरे में बैठाकर वह पानी लेने के लिए पोखर में जा रही थी तो उसने देखा कि दुर्गा घर में आ रही है। चेहरा धूप से लाल हो रहा है, बाल बिखरे हुए थे, फिर भी धूल सने पैरों में आलता लगा हुआ था। एकदम से माँ के सामने पड़ जाने पर उसने खूंट में बंधे आमों को दिखला कर कहा, मैं पुण्य पोखर व्रत के लिए राजी के घर में चने के पेड़ लेने लगी थी। आम तोड़े गए हैं, उसी का हिस्सा बांट हो रहा था, तभी राजी की फूफी ने दिए। लड़की की हालत तो देखो, सारी देह खौसी हो रही है, बाल देखो तो बुखार आ जाए। व्रत के सोच में तो तुझे रात को नींद ना आती होगी, कहकर वह लड़की के पैरों की तरफ़ देखकर बोली, फिर से तूने लक्ष्मी पूजा की टोकरी से आलता लगाया है? दुर्गा ने आंचल से मुँह पोंछकर बिखरे हुए बालों को संभाल कर कहा, यह लक्ष्मी पूजा की टोकरी का आलता नहीं है, कभी नहीं है। उस दिन मैंने पिताजी से हाट से एक पैसे का आलता मंगाया था, उसी के दो पत्ते मेरी गुड़िया वाले बक्से में पड़े थे।
हरिहर चिलम हाथ में लेकर रसोई घर के बरामदे में आग लेने के लिए आया। सरजया बोली, मैं घड़ी घड़ी तुम्हारे लिए आग कहाँ से लाऊं? बाँस की आग भला कितनी देर रहती है? जो सुंदरी पेड़ की लकड़ी का बंदोबस्त कर देते तो बात और थी। कहकर उसने आग देने के लिए रखे हुए पीतल के टूटे कलछुल से आग उठाकर नाराज़गी के साथ सामने कर दी। फिर कुछ नरम पड़ती हुई बोली, क्या रहा? सब ठीक ठाक था। घर भर दीक्षा लेने के लिए तैयार थे, पर एक बखेड़ा खड़ा हो गया। महेश विश्वास की ससुराल की जायदाद में कुछ गड़बड़ झाला हो गया है, इसलिए वह वहीं चला गया। असली मालिक तो वे ही हैं ना, इसलिए मामला कुछ टल गया। फिर इधर अषाढ़ महीने से अकाल भी पड़ने लगा है। और यह जो कहा था कि बसने को ज़मीन देगा तो उसका क्या हुआ? उसी बखेड़े के कारण सब गड़बड़ा गया। असली बात तो दीक्षा लेना है, जो वही टल गया तो फिर बसने की बात कैसे चलाऊं? सरजया ने बड़ी बड़ी आशाएँ बाँध रखी थी। खबर सुनकर उसे बड़ी ठेस लगी। बोली, वहाँ न सही तो और कहीं देखो ना। घर का जोगी जोगिया आन गाँव का सिद्ध, यहाँ कोई टके सेर भी नहीं पूछता। आम कटहल का समय है, पर घर में न आम है न कटहल। आज लड़की किसी के घर से दो अधसड़े आम लाई है, कहकर वह मकान के पश्चिम की ओर देखकर बोली, हमारी नाक पर से रोज टोकरियों आम तोड़कर लोग ले जाते हैं और हमारे बच्चे टुकुर टुकुर देखते रहते हैं। क्या यह कोई कम कष्ट है? बाग की बात उठने पर हरिहर बोला, वह क्या कम धोखेबाज है? साल में हंस खेल कर पच्चीस रुपए मिल जाते थे, तो उसने उसे पाँच रुपए में लिखा लिया। मैंने उसे जाकर इतना समझाया कि चाचा जी हमारे बाल बच्चे हैं, उस बाग में आम और जामुन बीन कर बड़े हो रहे हैं। इसके अलावा मेरे पास कुछ भी है तो नहीं। मैंने यह भी कहा कि भगवान की इच्छा से आपको कोई कमी नहीं है। दो बड़े बड़े बाग हैं जिनमें आम, जामुन, नारियल, सुपारी सभी कुछ लगते हैं। आप मेरा बाग छोड़ दीजिए। इस पर क्या बोला जानती हो? बोला कि नीलमणि भैया बड़ी मुसीबत में पड़े थे, इसलिए उन्होंने भुवन मुखर्जी के सामने तीन सौ रुपये के लिए हाथ पसारे थे। असली बात यह थी कि भाभी की भोली भाली पाकर इसने अपना उल्लू सीधा कर लिया है। भोली भाली नहीं तो क्या है? सुनती हूँ कि उसने कहा है कि रिश्तेदार के हाथ बाग गया तो कुछ भी नहीं मिलेगा। फल फूल तो यूँ ही खा लेंगे। इससे अच्छा है कि कुछ कम में भी बंदोबस्त हो जाए तो जो भी रकम तय होगी वह मिलेगी तो सही। हरिहर बोला, तो यहाँ हम भी वह रकम दे ही सकते थे, पर यहाँ तो कानों कान खबर ही नहीं लगने दी कि वह बाग का बंदोबस्त कर रही है। भाभी को हलवा पूड़ी खिलाकर अपने काबू में करके चुपके से लिखा लिया। शाम को एकाएक अंधेरा करके काल बैसाखी की आंधी आई। बड़ी देर से बदली हो रही थी, फिर भी आंधी कुछ पहले ही आ गई। अपू के घर के सामने की झाड़ी के पास दीवार पर से आंधी से उधर गिर जाने के कारण मकान जैसे कुछ खुला दिखाई देने लगा। धूल, बाँस के पत्ते, कटहल के पत्ते सरपत चारों तरफ़ से उड़कर आँगन में जमा हो गए। दुर्गा आम बीनने के लिए दौड़ पड़ी। अपू भी दीदी के पीछे पीछे दौड़ा। दुर्गा दौड़ते दौड़ते बोली, जल्दी दौड़, तू सिंदूरी आम के नीचे रह, मैं सोनामुखी पेड़ के नीचे जाती हूँ। दौड़ दौड़। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएँ। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियाँ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना न भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।